Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel technical Mantosh में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप एक Pan Card यूजर हैं, आपके पास Pan Card है और आपका Pan Card कहीं खो गया, आपका Pan Card आपको नहीं मिल रहा है, तो फ्रेंड्स आप अब आसानी से अपने Pan Card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो Pan Card को किस तरह से डाउनलोड करना है इसकी जानकारी इस वीडियो में बतलाई गया है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नए आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि मैं लेटेस्ट वीडियो का अपडेट आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना है कि आपको अपने मोबाइल में या लैपटॉप में किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर को ओपन कर लेने के बाद आपको करना है कि आपको सर्च बार में टाइप कर देना है एन एस डी एल। अगर आप एन एस डी एल से Pan Card को बनवाए हैं तो आपको एन एस डी एल type करना है और अगर आप यू टी I T से बनाए हैं तो आपको यू टी I T type करना है। तो हम यहाँ पे एन एस डी एल type करेंगे। टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक करना है। सर्च पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन। तो आपको क्या करना है, आपको इस पे क्लिक कर देना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको बहुत सारा ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है। तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है डाउनलोड ई पेन। तो आपको क्या करना है, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको कुछ इन्फॉर्मेशन है जिसको आपको सही सही से फिल करना है। जैसे कि यहाँ पे आपका जो Pan Card का नंबर है वो Pan Card नंबर आपको यहाँ पे फिल करना होगा और उसके बाद आपका जो आधार नंबर है वो आधार नंबर आपको यहाँ पे फिल कर देना और उसके बाद यहाँ पे आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पे फिल करना होगा और उसके बाद यहाँ पे आपको एक चेकबॉक्स देखने के लिए मिल रहा है, ये चेकबॉक्स पे आपको टिक कर देना और उसके बाद आपको स्लाइड करके नीचे चले आना है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एक चेकबॉक्स देखने के लिए मिलेगा, आपको इस पे टिक करना है और उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए पहले हम लोग यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन को मांगा गया है उसको हम लोग पहले फिल कर लेते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने अपना Pan Card का नंबर, आधार नंबर और जो आपका डेट ऑफ मंथ और ईयर था वो फिल कर दिए हैं, चेक बॉक्स पे भी टिक कर दिए हैं। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा है I am not a robot. आपको क्या करना है, आपको इस पे टिक कर देना है। यहाँ पे टिक कर देने के बाद आपको यहाँ पे करना क्या होगा, यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो डिटेल्स है वो डिटेल्स यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। थोड़ा सा आपको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है, select from below option to receive OTP. तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन को चूज करना है जिसमें कि आपका ओटीपी आएगा। तो अगर आपके Pan Card में ईमेल आईडी है तो आप ईमेल आईडी को भी यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं और अगर मोबाइल नंबर है तो मोबाइल नंबर को भी सिलेक्ट कर सकते हैं, या आप चाहें तो दोनों को यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लोग मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। मोबाइल नंबर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पे जो आपको एक चेकबॉक्स देखने के लिए मिल रहा है ये चेकबॉक्स पे आपको टिक करना है। यहाँ पे टिक करने के बाद आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है जनरेट ओटीपी। तो आपको क्या करना है, आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका जो PAN card link registered mobile number है उस मोबाइल नंबर पर ओटीपी चला जाएगा। आपको क्या करना होगा, उस वाले ओटीपी को यहाँ पे फिल करना है। आप देख सकते हैं ओटीपी आ चुका है। तो चलिए हम लोग ओटीपी को फिल कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ओटीपी को फिल कर दिया। अब आपको यहाँ पे करना क्या है, वैलिडेट पे क्लिक करना है। वैलिडेट पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख continue with paid e PAN download facility, आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको जो पेमेंट करने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पे मोड ऑफ पेमेंट आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। आप किस तरह से यहाँ पे पेड करना चाहते हैं, तो आपको यहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट थ्रू पेटीएम आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको पेमेंट मोड ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, I agree to the term of service आपको यहाँ पे टिक कर देना है। टिक करने के बाद प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपको पहले एक चीज ध्यान रखना है, अगर आप अपने Pan Card को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको कितना फीस देना होगा वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है फी इंक्लूडिंग जीएसटी, मतलब आठ रुपया छब्बीस पैसा आपको यहाँ पे पेड करना होगा, तभी जाकर आपका जो Pan Card है वो डाउनलोड होगा। तो यहाँ पे आपको अब करना क्या है, प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कंफर्म पेमेंट है। यहाँ पे आपको क्या करना है, पे कंफर्म पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका जो पेमेंट का ऑप्शन है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो पेमेंट का ऑप्शन है वो यहाँ पे सक्सेसफुली ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आप किस तरह से पे कीजिएगा वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे यूपीआई से पेमेंट करेंगे। तो यूपीआई यूपीआई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका बहुत सारा ऑप्शन ओपन हो चुका है। तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे करना है क्या, सिलेक्ट यूपीआई ऐप पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पे फैचिंग होगा। फैचिंग होने के बाद आपका यहाँ पे ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो चलिए हम लोग यहाँ पे फोन पे वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फोन पे वाले ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका जो यहाँ पे फोन पे है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो चुका है। यहाँ पे आपको क्या करना है, आप पेमेंट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको पे पे क्लिक करना है। पे पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा यहाँ पे आपसे यूपीआई पिन मांगा जाएगा। आपको यूपीआई पिन डालकर ओके पे क्लिक कर देना। ओके पे आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा आपका जो Pan Card है वो सक्सेसफुली डाउनलोड हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो Pan Card है कुछ इस तरह का डाउनलोड हो जाएगा। तो इस तरह से फ्रेंड्स अगर आपके पास भी Pan Card नहीं है, आपका Pan Card कहीं खो गया है, गुम हो गया, आपको नहीं मिल रहा है, तो अब आप आसानी से अपने Pan Card को डाउनलोड कर सकते हैं। तो आशा करते हैं ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया है। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो मेरे वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नहीं आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you.